मूवी स्टार्ट होती है और हम हमारे मेन कैरेक्टर नेटली को देखते हैं, जो एक सेक्स वर्कर थी। इंटीमेट होते वक्त उसका क्लाइंट उसे मारने के लिए कहता है और एक ख्वाहिश भी नेटली उसकी पूरी करती है। उसका क्लाइंट इसके बाद उसे उसके साथ रुकने के लिए कहता है। नेटली ने पूछा कि क्या तुम इसके लिए मुझे एक्स्ट्रा पे करोगे? क्लाइंट इसके लिए मना करता है तो फिर वो मना कर देती है। उसने फिर अपने फेक हेयर्स निकाले और अपनी लाइफ में वो फिर से नॉर्मल हो जाती है। पैरेलल में हम हमारे और एक मेन कैरेक्टर मिच को देखते हैं। आज उसके फ्रेंड ने उसके लिए एक डेट सेटअप की थी। वो मिच के लिए अपनी गर्लफ्रेंड की एक फ्रेंड को भी लेकर आया था। वो सब मिलकर मूवीज़ को डिस्कस करते हैं। जिसके साथ मिच की डेट सेटअप हुई थी, वो लड़की मिच में बहुत इंटरेस्टेड थी, पर मिच को इसमें कोई भी इंटरेस्ट नहीं था। अपने फ्रेंड के कहने पर वो ज़बरदस्ती यहाँ पर आया हुआ था। वो फिर बाथरूम में जाता है और खुद को प्लीज़ करने लगता है। बाथरूम में उसका फ्रेंड भी आता है। वो कहता है कि तुम्हें कर क्या रहे हो? वो लड़की तुम में इंटरेस्टेड है और तुम्हें भी उसमें इंटरेस्ट दिखाना चाहिए। फ्रेंड पूछता है कि क्या तुम अब भी वो ऐप यूज़ करते हो? एक्चुअल में मीच एक सेक्स ऐप यूज़ करता था, जहाँ पर किसी भी लड़की को अगर उसके साथ इंटीमेट होना होगा तो अगर वो दोनों मैच करते तो मिलकर वो दोनों इंटीमेट हो जाते थे। दोनों की रिलेशनशिप में कोई भी कमिटमेंट के चांस नहीं होता था। इस तरीके का मीनिंगलेस ऐप यूज़ करना मिच को अच्छा लगता था। ये एक प्रॉब्लम था और इसी वजह से उसका फ्रेंड उसके लिए कंसर्न है। मिच अपने फ्रेंड को ज़्यादा सीरियसली लेता नहीं, यहाँ पर वो बहुत ज़्यादा बोर हो रहा था तो वहाँ से वो चला जाता है। इसके बाद हम उसे अपना फिर से ऐप यूज़ करता हुआ देखते हैं, जहाँ पर वो मल्टीपल पार्टनर्स के साथ होता है। रात में ऐसे ही एक लड़की से मिलने के लिए होटल में वो आया हुआ था। वहाँ पर नैटली उसके पास आती है और उसे बात करने लग गई। कहती कि तुम मेरे लिए ड्रिंक बाय कर सकते हो। मिच उसमें ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं दिखाता। नैटली कहती कि क्या तुम लड़कियों को इसी तरीके से ट्रीट करते हो? मिच कहता है कि तुम मुझसे फ्री में ड्रिंक मांग रही हो और इसमें मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ। नैटली ने कहा कि तुम्हें सब कुछ चीज़ें फ्री में नहीं मिल सकती, तुम्हें पहले पे करना पड़ता है। मिच कहता है कि पहले दो लोगों में बातें होनी चाहिए, उसके बाद हम आगे बढ़ सकते हैं। नैटली कहती है कि मैं स्टैनफोर्ड की स्टूडेंट हूँ, उसे क्या क्या बुक्स अच्छी लगती है क्या क्या करना अच्छा लगता है, ये सब कुछ उसे बता देती है। मिच को लगा कि जिस लड़की के साथ वो मिलने के लिए आया था, ये नैटली ही है। नैटली कहती है कि तुम्हें ज़रा मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, पर उसके साथ रात बिता सकती है, उसे अपने रेट्स बताती है। मिच उसे डिसरिस्पेक्ट कर कर वहाँ से जाने के लिए कहता है। उसे ज़रा बुरा लगा और उसने कहा कि मैं वैसे भी तुम्हें अफोर्ड नहीं कर सकता। नैटली भी उसे डिसरिस्पेक्ट कर कर वहाँ से चली जाती है। अगले दिन मिच से मिलने के लिए उसके बॉस आए। उसे कहती है कि मेरे ऑफ़िस में आओ। ऑफ़िस में आकर उसे फायर कर देते हैं। मिच कहता है कि मैं तो बहुत अच्छा काम कर रहा हूँ, आपको भी मेरा काम पसंद आता है, तो आप मुझे फायर क्यों कर रहे हो? बॉस ने कहा कि मुझे किसी और एम्प्लॉय को फायर करना था, पर अगर मैं उन्हें फायर कर देता तो लोग मुझे समझते कि मैं रेसिस्ट हूँ। बाकी भी इश्यूज़ की वजह से मैं बाकी लोगों को फायर नहीं कर सकता। तुम एक अच्छे एम्प्लॉय हो, पर मुझे तुम्हें फायर करना पड़ेगा। इसके बाद मिच फिर चला जाता है। फिर से अपने ऐप को यूज़ कर कर एंटरटेनमेंट करता है। अगले दिन मेज अपने फ्रेंड से मिलने के लिए गया। फ्रेंड उसे समझाता है, तुम्हें अपने लाइफ को अपने कंट्रोल में लेना चाहिए। अब तुम्हारे पास जॉब भी नहीं है, तुम्हारी कोई गर्लफ्रेंड नहीं है, तुम इस तरीके से कमिटमेंट से भाग नहीं सकते। जिस लड़की के साथ तुम डेट पर गए थे, जिस लड़की के साथ मैंने डेट सेटअप की थी, बहुत ही अच्छी लड़की थी। शायद तुम्हें किसी हेल्प की ज़रूरत है। मिच उस पर गुस्सा हो जाता है, कहता है कि हम दोनों लंच के लिए जाने वाले थे, ये सब मुझे लेक्चर मत दो।
मिच भी जाकर अलग अलग जगह पर जॉब के लिए अप्लाई करता है, पर कहीं पर भी उसे जॉब नहीं मिलती। वो फिर फाइनल इंटरव्यू में आया। वहाँ के बॉस उसे कहती है कि तुम्हारा राइटिंग प्रोफ़ाइल तो अच्छा है, पर आजकल तुम जैसे राइटर की हमें ज़रूरत नहीं है। कोई इंटरेस्टिंग आर्टिकल लिखने वाले लोग हमें चाहिए। मिच डिसअपॉइंटेड होकर वहाँ से जा रहा था, पर जाते जाते वो कहता है कि आप जैसा कहोगे मैं वैसा आर्टिकल लिख सकता हूँ, आप मुझे एक चांस तो देकर देखो। बॉस फिर इस बात के लिए मान जाती है। ऑलरेडी दो लोग इस कंपटीशन में थे तो मिच को भी ऐड कर लिया जाता है। मिच घर पर आया तो उसका लैंडलॉर्ड उस पर गुस्सा था। कहता है कि अगर तुमने नेक्स्ट वीक तक रेंट पे नहीं किया तो मैं तुम्हें यहाँ से निकाल दूँगा। इसके बाद मिच आर्टिकल पर research करना स्टार्ट कर देता है। उसने एक आर्टिकल पढ़ा जिसमें एक सेक्स रिंग को एक्सपोज कर दिया गया था। उसे आइडिया आया कि नेटली पर वो प्रोफ़ाइल बना सकता है। नेटली ने उसे कहा था कि वो स्टैनफोर्ड गई थी तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा कि वो इस बिज़नेस में कैसे आई। वो फिर उसी होटल में जाता है जहाँ पर वो नेटली से मिला था। वहाँ के बार टेंडर से उसने इंक्वायरी की। बार टेंडर को लग रहा था कि मिच शायद पुलिस में है। वो मिच को प्रूव करने के लिए कहता है कि वो पुलिस में नहीं है। बार टेंडर जो उसे करने के लिए कह रहा था, ये बहुत ही अजीब था और इस वजह से मिच वहाँ से उठकर जाने लगता है। जाते वक्त उसे नेटली मिली। नेटली कहती कि तुम मुझे फिर से मिलने के लिए क्यों आए? क्या तुम उन लड़कों में से हो जो मेरी जैसी लड़कियों को देखते हैं और उन्हें बचाने की कोशिश करते हैं? मिच कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है। उसे जो आर्टिकल लिखना था उसके बारे में उसे बता देता है। नैटली कहती कि तुम जो आर्टिकल लिखोगे, उसमें लिखोगे कि सिस्टम ने मुझे फेल किया और इसी वजह से मुझे ये सब जॉब करना पड़ रहा है। ये सब चीज़ें इतनी सिंपल नहीं है। वो उसके आर्टिकल में थोड़ी सी भी इंटरेस्टेड नहीं थी और फिर वो वहाँ से चली जाती है। रात में नैटली क्लाइंट के साथ के उसे किस करना चाहता था, पर नैटली इसके लिए उसे मना करती है, क्योंकि उसे अपने क्लाइंट को किस करना अच्छा नहीं लगता। वो क्लाइंट उसे फोर्स करने लग गया। नैटली फिर उसे मार कर वहाँ से चली जाती है। वो बहुत ही डिस्टर्ब हो गई थी। जो भी हुआ था, ये सब बात वो अपने रूम में डाना को बताती है। डाना ने कहा कि तुम्हें अपने पिम के साथ मिलकर काम करना चाहिए। नेटली कहती कि वो मेरे आधे पैसे ले लेता है, जो उसे अच्छा नहीं लगता। डाना ने कहा कि तुम्हें प्रोटेक्शन की ज़रूरत है। इस बात से नेटली एग्री करती है। उसे फिर एक आइडिया आता है कि न्यूज़पेपर आर्टिकल के लिए मिच उसे फॉलो करने वाला था तो उसे एज अ प्रोटेक्शन वो यूज़ कर सकती है। उसे फिर कॉल कर कर अगले दिन वो मिलने के लिए बुला लेती है। वो दोनों फिर एक बहुत ही रिच हाउस पर गए। उन्हें वेलकम किया जाता है और वहाँ की लेडी कहती कि मेरा बेटा तुम्हारा वेट कर रहा है। मिच सरप्राइज़ हो जाता है। उसे पूछता है कि तुम यहाँ पर कर क्या रही हो? नैटली ने कहा कि कुछ भी मत बोलो, सिर्फ़ देखते रहो। नैटली फिर एक छोटे बच्चे को मैथ्स पढ़ाती है। वह उसे इस चीज़ के बहुत अच्छे पैसे मिलते हैं। मिच उससे कहता है कि तुम्हें इस काम के लिए बहुत ही अच्छे पैसे मिल रहे हैं, पर फिर भी तुम ये सब काम क्यों कर रही हो? नैटली कहती है कि मुझे और भी पैसे चाहिए और ज़्यादा कुछ क्वेश्चन मत पूछो। तुमने कहा था कि तुम सिर्फ़ मेरे साथ रहोगे और ऑब्जर्व करोगे। इसके बाद वो नैटली के घर पर आते हैं। नैटली जब छोटी थी तभी उसके फादर उसे छोड़कर चले गए थे। मिच उसके हाई स्कूल की फ़ोटोज़ देखता है। नैटली ने उसे कहा कि ग्रेजुएशन के बाद मैंने बहुत सारी जॉब को अप्लाई किया, पर उसे जॉब मिल नहीं रही थी। ये जो काम करती है, इसमें उसे अपनी जॉब से भी ज़्यादा पैसे मिलते हैं। मिच कहता है कि उतने ज़्यादा तो पैसे नहीं मिलते होंगे। तुम स्टैनफोर्ड की ग्रेजुएट हो। नैटली कहती है कि लास्ट ईयर में मैंने टू हंड्रेड थाउज़ेंड डॉलर्स कमाए। मिच इस बात से सरप्राइज़ हो जाता है। इसके बाद रात में एक होटल में जाने के लिए रेडी हो जाती है। उसने मिच को देखा तो उसका आउटफिट अच्छा नहीं था, तो उसे वो रेडी करती है। मिच ने जो पहना था वो उसे अच्छा नहीं लगता, पर नैटली को बहुत पसंद आता है। इसके बाद नैटली जाकर अपने क्लाइंट के साथ बात करने लग गई। मिच उसे दूर से ऑब्जर्व कर रहा था। रूम के बाहर बैठकर उसकी आवाज़ें सुनता है। इसके बाद वो दोनों घर पर आ रहे थे। मिच कहता है कि तुम जितनी आवाज़ निकाल रही थी, उतना ज़्यादा तुम इसे एंजॉय नहीं करती होगी। नैटली कहती कि क्लाइंट बार बार मेरे पास वापस आ सके, इस वजह से ये सब करना पड़ता है। अगले दिन हैंग आउट करते वक्त मिच ने उसे पूछा कि ये सब शुरू कैसे हुआ था। नैटली कहती कि मेरे रूममेट ये सब काम करती थी। एक दिन वो मुझे उसके साथ लेकर गई। उसके पिम ने मुझे देखा और उसने कहा कि मैं तुम्हें थाउज़ेंड डॉलर्स दे सकता हूँ। उसने पैसे नैटली के सामने रख दिए थे। नैटली ने सोचा नहीं था कि वो कभी भी ऐसा काम करेगी और पैसे देखने के बाद इसके लिए रेडी हो गई। उसके बाद से वो एक काम करने लग गई थी। आज रात भी मैटली और मीच एक बार में आते हैं। वहाँ पर नैटली अपने क्लाइंट के साथ बात करने लग गई। वो क्लाइंट नैटली के साथ सही तरीके से बिहेव नहीं कर रहे थे। मीच इसे देखता है और नैटली को प्रोटेक्ट करने के लिए आ गया। उन्हें धमका कर वहाँ से भगा देता है। मिच कहता है कि मुझे फिर से मत करने के लिए कहना, ये बहुत ही ज़्यादा डेंजरस हो सकता है। नैटली कहती है कि मुझे प्रोटेक्ट करते हो, अगर तुमने एक्चुअल में किसी को मारा होता तुम्हारा आर्टिकल कितना इंटरेस्टिंग बन जाता। मिच को फिर उसके ऐप की नोटिफिकेशन आ जाती है। नैटली इसमें इंटरेस्टेड हो जाती है कितना मिस्टीरियस टेक्स्ट था क्या। वो फिर उसका चुपके से पीछा करने लग गए। मिच एक बार में जाता है और वहां पर एक लड़की के साथ वो इंटीमेट हो गया। नैटली देख रही थी। नैटली कहती कि मैं तुम्हारे बारे में भी जानना चाहती थी, इतना मिस्टीरियस टेक्स्ट आखिर था क्या। नैटली ने पूछा कि क्या तुम्हें हमेशा करते हो, तो मिच उसे सच बताता है कि हमेशा ये सब वो ट्राई करता रहता है। नैटली पूछती कि कोई डिसीज हो जाए या इसके लिए तुम डरते नहीं। मिच एक्चुअल में इसके लिए डरता था और हमेशा टेस्ट करता रहता था। नैटली भी हमेशा टेस्ट किया करती थी और इसका एक्सपीरियंस वो एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं। दोनों बहुत सारी बातें करते हैं और उनमें बॉन्डिंग होती है। अगले दिन मिच अपने फ्रेंड से मिलने के लिए गया। उसका फ्रेंड उसे पूछता है कि आजकल चल क्या रहा है। मिच ने उसे कहा कि मैं एक आर्टिकल लिख रहा हूँ। उसने आर्टिकल के बारे में पूछा तो मिच उसे बता देता है एक सेक्स वर्कर के बारे में वो आर्टिकल लिख रहा है। मिच का फ्रेंड उसके लिए बहुत ही वरीड था कि पहले मिच इस तरीके का ऐप यूज करता है और अब वो एक सेक्स वर्कर की प्रोफाइल पर आर्टिकल लिख रहा है। नेक्स्ट डे मिच अपनी फैमिली से मिलवाने के लिए नैटली को लेकर आया। सबको लगता था कि मिच एक लूजर है, उसकी कोई भी गर्लफ्रेंड नहीं है और इसी वजह से नैटली को लेकर आया था। मिच का घर बहुत ही बड़ा था। नैटली पूछती कि तुम्हारे फादर करते क्या है। मिच ने कहा कि वो सेवेंटीज में एक सॉन्ग राइटर थे और इसी वजह से बहुत ही रिच है। घर पर नैटली मिच की सिस्टर से मिली, एमिली। एमिली को नैटली बहुत पसंद आती है। इसके बाद सब लोग मिलकर लंच करते हैं। मिच अपने फादर को बताता है कि नैटली का बिजनेस है और उसी के ऊपर मैं आर्टिकल लिख रहा हूँ। फादर को भी नैटली बहुत पसंद आई। आजकल जॉब जाने की वजह से मिच के पास पैसे नहीं थे, तो लंच के बाद वो अपने फादर से बात करता है। फादर ने कहा कि मेरे एस्ट्रोलॉजर ने मुझे बताया कि इस मंथ में मैं किसी को भी पैसे ना दूं और इस वजह से वो पैसे नहीं दे सकते थे। ये सारी बातें नैटली बाहर से सुन लेती है। घर आने के बाद नैटली ने मिच से कहा, तुम्हारी फैमिली बहुत अच्छी है, अपने फादर को मत बताना कि मैं क्या करती हूँ, उनका दिल टूट जाएगा। हैंग आउट करते वक्त मिच फिर से नैटली से पूछता है कि क्या इकोनॉमी इतनी खराब है कि तुम्हें यह सब करना पड़ रहा है। नैटली कहती है कि जब मैं कॉलेज में थी तो मेरी बहुत सारी रिलेशनशिप थी मैंने फिर मेरी रिलेशनशिप्स पर आर्टिकल लिखा था। ये आर्टिकल किसी न्यूज़पेपर एडिटर को पसंद आ गया था और उसने पब्लिश कर दिया था। वायरल हो गया और इस वजह से नैटली की बहुत बदनामी हुई। अगर उसका नाम कोई भी सर्च करता है तो वही आर्टिकल आता है और इसी वजह से उसे कोई भी जॉब नहीं मिलती। कॉलेज खत्म होने के बाद फिर बिना जॉब के वो रह नहीं सकती थी और इसी वजह से ये सब काम करना उसने स्टार्ट कर दिया था। मिच को उसकी सिस्टर का कॉल आता है। सिस्टर एक पार्टी में गई थी और एक लड़की ने उसे बुली किया था। मिच और नैटली फिर वहाँ पर पहुँच जाते हैं। नैटली इस बात से बहुत गुस्सा हो जाती है। वो कहती है कि उस लड़की से मैं बात कर कर आती हूँ। उसने डोर पर नॉक किया और एक छोटी सी लड़की बाहर आई। नैटली उस छोटी लड़की को ही बहुत कुछ बोल देती है। एमिली ने रियलाइज़ किया कि वो रॉन्ग हाउस पर आ गए हैं। अंदर से उस छोटी लड़की के फादर उन्हें मारने के लिए भागते हैं, पर सब लोग वहाँ से भाग गए। रात में घर आकर सब लोग मूवी देखते हैं। आज नैटली और मिच ने बहुत ही अच्छा सा टाइम एक दूसरे के साथ स्पेंड किया था। वो दोनों एक दूसरे के करीब आ गए और इंटीमेट हो जाते हैं। अगले दिन इसके बारे में वो कुछ भी बात नहीं करते। जाते हुए नैटली मिच को एक इन्वेलोप देती है जिसमें कुछ पैसे थे। उसने कहा कि तुम्हारे डैड के साथ तुम्हारी जो बात हुई थी इसके बारे में मैंने सुन लिया था। इन पैसों से तुम्हें ज़रा हेल्प हो जाएगी, बाद में इसे तुम मुझे लौटा सकते हो। मिच भी फिर से एक लड़की को अपने आप से घर पर बुला लेता है, पर उसके साथ वो इंटीमेट नहीं हो पाता। उसे ये चीज़ करना गलत लगता है। नैटली अपने टेस्ट कराने के लिए हॉस्पिटल में गई हुई थी। उसे वहाँ पर ज़रा डर लगता था तो मिच भी उसके साथ आ गया। दोनों के बीच में एक अच्छा मोमेंट शेयर होता है। नेक्स्ट सीन में मिच फिर से अपने फ्रेंड के साथ हैंग आउट कर रहा था। उसका फ्रेंड पूछता है, क्या तुम नैटली को डेट कर रहे हो? मिच को लगता है कि उसे जज कर रहा है तो ज़रा गुस्सा हो जाता है। फ्रेंड ने कहा कि ये सब करना डेंजरस है और इसी वजह से मैं बोल रहा था। अगले दिन भी नैटली अपने जॉब पर मिच को अपने साथ लेकर आती है। नेक्स्ट डे मिच अपने घर पर आता है तो उसके घर पर उसके फादर, नेबर, उसकी सिस्टर सब लोग थे। उसके फ्रेंड ने मीटिंग अरेंज की थी। उन्हें लगता है कि जिस तरीके से मिच अपनी लाइफ जी रहा है वो सही नहीं है और उससे वो बात करना चाहते थे। मिच इसमें इंटरेस्टेड नहीं था और उन पर ही गुस्सा होकर वहाँ से चला जाता है। रात में नैटली और मिच साथ में थे। नैटली उसे कहती कि तुम इस तरीके से बिहेव क्यों कर रहे हो, क्या कल रात की वजह से तुम जरा ऑकवर्ड फील कर रहे हो? मिच कहता है कि कल रात के बारे में मुझे कुछ भी फर्क नहीं पड़ता। इस बात से नैटली जरा अपसेट हो गई। नैटली का एक क्लाइंट उसे फोर्स कर रहा था। मिच उस क्लाइंट से बात करने के लिए जाता है पर क्लाइंट ने मिच को डिसरिस्पेक्ट कर दिया। मिच उसे मारने लग जाता है। रात में फिर नैटली मिच के पास आई। नैटली ने कहा कि अगर मैं तुम्हें बुलाती तब तुम्हें आना था, तुम इस तरीके से कुछ भी नहीं कर सकते। उन दोनों में फिर बहुत बड़ा झगड़ा हो जाता है, एक दूसरे को बहुत कुछ बोलते हैं। नैटली कहती है कि तुम में बहुत ही सेल्फ लो एस्टीम है और इसी वजह से तुम बहुत सारे लोगों के साथ इंटीमेट होकर अपनी एस्टीम को बढ़ाते रहते हो, तुम बहुत ही ज़्यादा पथेटिक हो। नैटली भी जो कहती है इसके लिए मिच उसे बहुत बुरा कहता है। जिनके लिए मिच आर्टिकल लिख रहा था उनसे वो बात करने के लिए आता है। कहता है कि मैं अब आर्टिकल नहीं लिखना चाहता। बॉस ने कहा कि लास्ट टाइम जब मैं तुमसे मिली थी तो तुम तो बहुत ही एक्साइटेड थे। मिच कहता है कि मुझे अब भी ये जॉब चाहिए, पर वो आर्टिकल में अब लिख नहीं सकता। बॉस ने कहा कि तुम एक जर्नलिस्ट हो, तुम्हारा काम है लिखना, अगर तुम ये नहीं कर रहे तो अपनी लाइफ वेस्ट करोगे। रात में नैटली जब अपने क्लाइंट के साथ थी तो मिच वहां पर पहुंच जाता है। मिच उसे कहता है कि तुम्हें कभी भी प्रोटेक्शन की जरूरत नहीं थी, तुम सिर्फ जरा लोनली थी। वो उसे लाइक करने लग गया था और उसके साथ रहना चाहता था। नैटली उसे कुछ भी नहीं कहती और वहां से जाने के लिए कहती है।
इसके बाद नेटली ने एमबीए के कॉलेजेस के लिए अप्लाई करना स्टार्ट कर दिया। हर कॉलेज में जहाँ पर भी उसका नाम सर्च किया जाता था तो आर्टिकल जो आते थे और इस वजह से नेटली को वहाँ पर एडमिशन नहीं मिलती थी। इस बार जिस कॉलेज में वो अप्लाई करती है, वहाँ पर उसे एक्सेप्ट कर लिया जाता है। वो समझ सकते थे कि इंटरनेट की वजह से लड़कियों को कितना बदनाम किया जाता है। उन्हें नेटली की पूरी स्टोरी अब पता थी, क्योंकि मिस ने उसके ऊपर आर्टिकल लिखा हुआ था। और उसे वहाँ पर एडमिशन मिल गई थी। जाकर ये आर्टिकल नेटली पढ़ती है। मिच अपने फैमिली के पास आया हुआ था। अपने फादर से बात करता है और वो अच्छा टाइम स्पेंड करते हैं। इसके बाद नेटली डायरेक्टली वहाँ पर पहुँच गई। नेटली उसे कहती है तुमने इस आर्टिकल में जो भी लिखा है, वो झूठ है। तुमने लिखा है कि मैं प्यार पर बिलीव नहीं करती, क्योंकि बहुत सारे हस्बैंड को वाइफ पर चीट करते हुए मैंने देखा हुआ है। मैं सचमुच में प्यार पर बिलीव नहीं करती थी, जब तक मैं तुमसे नहीं मिली। तुमसे मिलने के बाद मैंने जो फील किया, ये कभी भी मैंने फील नहीं किया था। मिच कहता है कि बात अच्छी है और वो कुछ भी नहीं कह रहा था। नेटली फिर वहाँ से जाने लग गई। मिच रियलाइज़ करता है कि वो अब भी उसे प्यार करता है। उसके पीछे आ गया और उसे वो किस कर लेता है। वो दोनों अब साथ में बहुत खुश थे। इसी के साथ ही मूवी एंड हो जाती है। अगर आपको explanation अच्छा लगता है तो इसे लाइक और comment ज़रूर कर दीजिएगा। बहुत सारी मूवीज लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन आइकन देने मत भूलिएगा। हम फिर से मिलेंगे और एक नए मूवी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू और आप अपने आप का ख्याल रखिए।